नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने पसंदीदा channel be better and do best में। पर्यावरण की क्लास स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे मॉक टेस्ट लगाते हैं। तो चलिए आज का मॉक टेस्ट देखिए। पहला प्रश्न क्या कहता है कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक को क्या करना चाहिए? बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए। और दूसरा प्रश्न क्या कहता है? अभिभावकों के विचारों को स्वीकार एवं सम्मान देना चाहिए, विशेषता प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए और विशेषता पाठ्य पुस्तकों एवं परीक्षाओं पर ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पे शिक्षक को क्या करना चाहिए? बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं उनको सम्मान देना चाहिए। अगला देखिए 122 नंबर प्रश्न है कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में अभ्यास एवं गतिविधियों को क्या उपलब्ध कराना चाहिए? प्रकरणों में अंतःनिर्मित, पुस्तक में अलग अलग स्थानों पर, इकाई के अंत में, पाठ्य के अंत में। तो 122 का ए वाला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है। दूसरा प्रश्न देखिए 23 नंबर प्रश्न है कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाना है। रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाना है, तो इसमें सबसे सही आंसर क्या हो जाएगा कि निष्कर्ष पर पहुंचने की बच्चों की कुशलता का विकास करना, बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया कराने का अवसर देना, साथ ही अवलोकन की कुशलता का विकास करना, यही इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए 24 नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के उद्देश्यों के प्रकार हैं। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के उद्देश्यों के प्रकार कौन से हैं? शैक्षिक एवं शिक्षण। तो दोनों यहाँ पे सही हो जाएंगे, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। 125 नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञानात्मक पक्ष का उद्देश्य है? तो ज्ञानात्मक पक्ष का उद्देश्य कौन सा है? प्रयोग, बोध और ज्ञान, ये सभी हैं। अगला देखिए 126 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रूप में किसी व्यक्ति की मनोदशा पर पारिवारिक वातावरण का प्रभाव पड़ता है? तो 126 का देखिए शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक, तो परिवार का जो प्रभाव इन तीनों पे पड़ता है तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। सन 1952 ईस्वी में प्रथम बार निम्नलिखित में से राजस्थान के किस जिले से राजकीय बस सेवा प्रारंभ करी गई थी? तो राजकीय बस सेवा प्रारंभ करी गई थी टोंक जिले से। किस जिले से? टोंक जिले से, या राजस्थान में है। रजत ने कहा कि मैं नहीं खेल सकता क्योंकि मुझे बुखार है। मैं कपकपी, बुखार, सिर दर्द और अंत में पसीना आने के चक्र से गुजरता हूँ। रक्त की जांच के बाद डॉक्टर ने मुझे एक कड़वी दवाई दी है। रजत किस रोग से पीड़ित है? 28 का रजत मलेरिया से पीड़ित है। किससे पीड़ित है? ठंडी किसमें लगती है? मलेरिया में ही लगती है। आगे बढ़ते हैं, अलबरूनी कौन था?
अलबरूनी कौन था आपको बताना है। तो पूरे प्रकरण को अच्छे से पढ़ते हैं। यह एक यात्री था जिसने भारत के लोगों का संस्कृति का अध्ययन के लिए कश्मीर से कन्याकुमारी नहीं गया था, ये तो गलत है। यह कुतुब शाही सुल्तान था, सुल्तान भी नहीं था यह। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। वह अफगानिस्तान का एक व्यापारी था, हमारे देश में मेवों के व्यापार का अध्ययन करता, मेवों के व्यापार के लिए भी अध्ययन नहीं करता था। वह उज्बेकिस्तान का यात्री था, तो यही सही है कि यह उज्बेकिस्तान का यात्री था। इसने एक किताब लिखी जो हमारे देश के इतिहास के बारे में जानने में सहायक है। तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है अलबरूनी के बारे में। 130 नंबर प्रश्न है कि ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों तथा फर्श को लीपा जाता है। फर्श को प्राकृतिक रंगीन देने के लिए, कीड़ों से दूर रखने के लिए, चिकना और साफ रखने के लिए, खुरदरा बनाकर रखने के लिए। तो ऐसा सिर्फ चिकना और साफ सुथरा रखने के लिए गोबर से लीपा जाता है। एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जाता है वह कौन सी फसल कहलाती है? आपके गांव में भी होती होगी, सभी को पता है। तो 131 का जो सही जवाब हो जाएगा निष्पावन। इसको क्या कहते हैं? निष्पावन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। 132 नंबर प्रश्न, रात्रि के समय पेड़ पौधों के नीचे नहीं सोना चाहिए, ऐसा क्यों? क्योंकि पेड़ पौधे जो होते हैं केवल कार्बन डाइऑक्साइड को मुक्त करते हैं, जो कि हमारे लिए हानिकारक होती है। तो रात में वृक्ष के नीचे नहीं सोना चाहिए। किस यंत्र द्वारा तने की वृद्धि का सही रूप से मापा जाता है? तो उसको क्या कहते हैं? हाइड्रोमीटर कहते हैं। क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पे हाइड्रोमीटर नहीं होगा, आग्जेनोमीटर होता है। ठीक है, तने की वृद्धि दर मापने के लिए आग्जेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। परितंत्र में होता है, परितंत्र में क्या होती है? ऊर्जा व खनिजों दोनों की हानि होती है। परितंत्र में ऊर्जा व खनिजों दोनों की हानि होती है। आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों की बढ़ती प्रचुरता निम्नलिखित में से किस एक के अलावा अन्य सभी कारण से है? तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण बिल्कुल है। समताप मंडल में ओजोन परत का जो क्षरण हो रहा है उसके कारण, ऑक्सीजन उर्वरक प्रभाव, कार्बन डाइऑक्साइड। तो सी वाला जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके कारण जो है बढ़ती नहीं है कौन? ग्रीन हाउस गैसें। फ्लाई ऐश, फ्लाई ऐश क्या होती है? कालिक होती है। जैसे कि आप चिमनियाँ होती हैं जो ईंट पकाने की, वहाँ से निकलती है, तो कालिक को ही फ्लाई ऐश कहा जाता है। एक प्रदूषक दहन उत्पाद है जो किसको जलाने से होता है? कोयले को, चारकोल, डीजल, मिट्टी तेल, सीएनजी को। तो 36 का जो सही जवाब हो जाएगा कोल, मतलब पत्थर को जलाने से होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं यहाँ पे। अगला देखिए, दूध से प्राप्त प्रोटीन बहुत सारी इकाइयों से इकाइयों से मिलकर बनी होती है। ये इकाइयाँ कौन कौन सी होती हैं, कौन सी इकाई होती है? तो बी एमिनो अम्ल से। किससे? एमिनो अम्ल से। अगला देखिए कि लोहे की कील पारे में तैरती है और पानी में डूब जाती है। प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। देखिए, क्योंकि पारे का जो घनत्व होता है वह ज़्यादा होता है, पारे का जो घनत्व होता है क्या होता है, वह ज़्यादा होता है और पानी का घनत्व कम होता है। पारे में लोहे का जो घनत्व होता है वह ज़्यादा होता है, ठीक है, और पानी में क्या होता है, कम होता है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा 138 का वो हो जाएगा डी वाला। जो पारा होता है वह पानी से भारी होता है। पारा क्या होता है, पानी से भारी होता है। अगला देखिए, फार्मेलिन का उपयोग किया जाता है। फार्मेलिन का उपयोग क्यों किया जाता है? फार्मेलिन का उपयोग मृत जीवों के परीक्षण के लिए किया जाता है। अगला देखिए, बहुमंजिली इमारतों के संबंध में सर्वमान्य तथ्य क्या है? इसमें एक ही जात के लोग रहते हैं, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है, कई सारी जातियों के लोग रहते हैं। इसमें रहने वाले सभी समान धर्म, ये भी नहीं है। इसमें परस्पर भिन्नता होती है, समान व्यवसाय के लोग रहते हैं। तो देखिए 140 का इसमें परस्पर भिन्नता होती है, यही ऑप्शन सही होगा। 141 नंबर प्रश्न देखिए कि पर्यावरण शिक्षण के दौरान मानचित्र पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल में शामिल है। तो मानचित्र पढ़ने के लिए सबसे आवश्यक कौशल क्या है? तो 141 का देखिए, स्थान, दूरी, दिशा की सापेक्ष स्थिति को समझने की योग्यता। तो मानचित्र के लिए सबसे ज़्यादा यही जरूरी हो जाता है। 142 नंबर प्रश्न क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक विद्यालय में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य है? तो प्राथमिक विद्यालय में पर्यावरण अध्ययन क्यों पढ़ाया जाता है? तो 142 का ध्यान से देखिएगा कि विद्यालयों में बच्चों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ने के लिए, विद्यालय में जो बच्चे हैं उनके अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ने के लिए ही पढ़ाया जाता है। 143 नंबर, सतत मूल्यांकन की निम्नलिखित में से किस विधि में शिक्षक विद्यार्थी के विभिन्न तथ्यों जैसे भाषा प्रयोग, संवेगात्मक, खेल के दौरान व्यवहार आदि इत्यादि को लिखता है, इस एवं इस तरह एकत्र सूचनाओं के आधार पर मूल्यांकन करता है। तो क्या होता है 143, तो 143 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा जांच सूची। क्या हो जाएगा? जांच सूची। चलिए आगे बढ़ते हैं, 44 नंबर प्रश्न देखते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के बारे में कौन सा कथन जो है गलत है? तो सतत एवं मूल्यांकन के बारे में मूल्यांकन पहलू, ठीक है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के सतत पहलू के अंतर्गत मूल्यांकन के सतत और अवधिक पहलू पर ध्यान रखा जाता है।
व्यापक संगठन में विद्यार्थियों के विकास के शैक्षिक और इसके अलावा शैक्षिक पहलुओं का निर्धारण शामिल होता है। इसमें छात्रों की उपलब्धियों का मूल्यांकन अंकों के रूप में होता है, तो यही सही है, इसका सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। 145 नंबर प्रश्न देखिए, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में पहेलियां शामिल करने का क्या उद्देश्य हो सकता है? तो पहेलियां शामिल कर लेते हैं तो इससे क्या होता है, पहेलियां शामिल करने से बच्चों के मस्तिष्क को भ्रमित करना और उन्हें इस भ्रम का आनंद उठाने देना, यही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। देखिए यहाँ पे बच्चों की तर्कणा शक्ति का विकास नहीं होता है, बस वो भ्रम में पड़ जाते हैं पहेलियों से और भ्रम का आनंद उठाना ये गलत हो जाएगा। देखिए यहाँ पे यही वाला सही होगा, ये बच्चों में तर्कणा शक्ति का विकास होता है पहेलियों से। 46 नंबर प्रश्न क्या कहता है कि मान लीजिए आप विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष हैं, आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यार्थियों की शिक्षा की संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजनाएं बनाएंगे? आपकी योजना क्या होगी? निम्न, उच्च या उच्च स्तरीय, अभिसारी, अपसारी क्या हो जाएगी? तो 147 46 का उच्च स्तरीय अपसारी हो जाएगी योजना आपकी क्या होगी? उच्च स्तरीय अपसारी। CBSE द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि का एक सशक्त साधन है। तो क्या एक सशक्त साधन है? दैनिक जीवन के शिक्षण से होने वाले तनाव को दूर करना, अनेकता में एकता की संकल्पना का प्रचार प्रसार, सामाजिक भागीदारी को सुगम बनाना। तो यही वाला इसका ऑप्शन सही है। 48 नंबर प्रश्न है कि कौन सा वाक्य प्रयोगात्मक कार्य को महत्व से नहीं संबंधित है? प्रयोगात्मक कार्य के महत्व से कौन नहीं संबंधित है? 148। तो प्रयोगात्मक कार्य के द्वारा व्याख्यान तथा पुस्तकीय ज्ञान का सत्यापन होता है, तो प्रयोगात्मक के द्वारा व्याख्यान तो होता नहीं है, तो यही गलत हो जाएगा। 149 नंबर प्रश्न है कि नीचे दिए गए परीक्षणों के बारे में कुछ तथ्य दिए गए हैं, इसमें से कौन सा असत्य है? 149 देखिए, निदानात्मक परीक्षण छात्रों की कठिनाइयों तथा कमजोरियों को ज्ञात करने के लिए निर्मित किया जाता है, तो ये सही है। पूछ रहा है गलत कौन सा है। निदानात्मक परीक्षण के द्वारा छात्रों के लिए उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था की जाती है, ये भी सही है। निदानात्मक परीक्षण उपलब्धि परीक्षण ही है, ये भी सही। निदानात्मक परीक्षणों का शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में कोई महत्व नहीं, तो इसका बहुत बड़ा महत्व है, तो यही डी वाला इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। आज का आखिरी प्रश्न आपके सामने है कि पाठ्यक्रम से संबंध नीचे कुछ कथन दिए गए हैं, कौन सा कथन गलत है ये बताना है। पाठ्यक्रम से संबंध, सिलेबस से, तो पाठ्यक्रम का सबसे अधिक संबंध विद्यालय से रहता है, पाठ्यक्रम का संबंध विद्यालय से नहीं होता है, यही गलत है, बाकी सब इसमें सही हैं। तो आज के 30 प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर यह क्लास या मॉक टेस्ट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। इसी तरीके के 6 क्लास आप डेली लेना चाहते हैं, अच्छे से सीटेट तैयारी करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा। धन्यवाद।